Everyone welcome back to my channel. So guys आज के इस लेक्चर में हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं एक नया क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर 23 और जो कि बेस्ड है अर्निंग यील्ड मेथड पर, ठीक है? तो मैं बता दूँ, जो लोग नए हैं, हम यहाँ पे कॉस्ट ऑफ़ कैपिटल वाला चैप्टर कर रहे हैं, जिसमें से हम काफ़ी टॉपिक्स जो है कवर कर चुके हैं, जैसे कि cost of debt cost of preference capital cost of equity capital के भी चार मेथड थे हमारे पास सॉरी फाइव मेथड थे, जिसमें से हम लगभग टू मेथड कर चुके हैं। अब हम थर्ड मेथड स्टार्ट करने वाले हैं। तो थर्ड मेथड जो है, इसका इंट्रो मैंने आपको दे दिया है। आपने अगर नहीं देखा है तो आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री जो है वो थर्ड इस मेथड पे, थर्ड वाला मेथड हमारा अर्निंग यील्ड मेथड है, इसी पे बेस्ड है। ओके, इससे पहले हमने डिविडेंड यील्ड मेथड किया था, उससे पहले हमने एक मेथड और किया था dividend yield plus growth in dividend method. ये दोनों मेथड हमने किए थे, इन दोनों के हमने प्रैक्टिकल क्वेश्चंस किए हैं, इन दोनों से हमने कॉस्ट ऑफ़ इक्विटी कैपिटल निकालना है। और अब हम इस थर्ड मेथड को फॉलो करेंगे, earning yield method. Okay guys, तो अगर आपने इससे प्रीवियस लेक्चर नहीं देखे हैं, अगर आप देखना चाहते हैं, आपने मिस कर दिए हैं, तो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और अगर आपको नहीं मिलता है तो प्लीज गाइज आप प्लेलिस्ट विजिट करिए, हमारे चैनल की प्लेलिस्ट पे आपको सारे वीडियोस मिल जाएँगे जो अभी तक मैंने अपलोड किए हैं। मैंने काफी सारे चैप्टर्स हैं आपको कवर करा दिए हैं, जैसे कि capital budgeting, time value of money, leverage, cost of capital भी हम चल रहा है। और मैंने आपको management of working capital, management inventory, working capital, inventory और रिसीवेबल्स, और इसमें एक चैप्टर था मैनेजमेंट ऑफ कैश, हम ये सभी कर चुके हैं। तो आपको इस सभी चैप्टर्स के वीडियोस मिल जाएँगे, प्लस आपको थ्योरी सीरीज मिल जाएगा। मैंने आपको बताया है कि एग्जाम में केवल प्रैक्टिकल नहीं आता है, थ्योरी भी आता है, तो हम FM की थ्योरी को भी कवर कर चुके हैं। उसमें भी मैंने आपको लगभग सत्रह अठारह क्वेश्चंस प्रिपेयर करवाए हैं, थ्योरी सीरीज में आपको मिल जाएगा, तो हम आज जाके देख सकते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं question number twenty three. Question number twenty three में क्या कह रहा है, calculate cost of equity capital. Cost को हम कैसे दिखाते हैं, cost of equity capital on the basis of the following information. जो आपको इन्फॉर्मेशन नीचे गिवन है उसके बेसिस पे आपको कॉस्ट ऑफ कैपिटल निकालना है। और नीचे इन्फॉर्मेशन क्या है कि नंबर ऑफ इक्विटी शेयर्स, आपको इक्विटी शेयर्स के नंबर गिवन है कितना है, fifty thousand. Net earning three lakh rupees है, मार्केट वैल्यू शेयर्स का कितना है, फोर्टी एट। तो कैसे करेंगे, आपको इस इंफॉर्मेशन के थ्रू से कॉस्ट ऑफ इक्विटी निकालना है। अब आप इस इंफॉर्मेशन को ध्यान से देखो, हमारे पास तीन फॉर्मूले थे, जैसे मैंने आपको अभी तक तीन फॉर्मूले बताए हैं, थ्री मेथड। एक तो था हमारे पास dividend yield method D Y, next था dividend yield plus growth, growth वाला मेथड था, एक अभी हमने हमने सीखा अर्निंग यील्ड मेथड, ठीक है। तो अब यहाँ पे आपको डिविडेंड यील्ड मेथड लगता है क्या? यहाँ पे लग जाएगा। इस क्वेश्चन को घूर के देखो, इसमें जो हमें इंफॉर्मेशन गिवन है उसके बेसिस पे जज करो कि कौन सा मेथड लगना चाहिए, क्योंकि आप लोगों को कंफ्यूजन होती है कि मैडम मेथड कैसे पता चलेगा कौन सा लगेगा, हमें कंफ्यूजन होते हैं। तो भाई आपको यही चीज सीखनी है। तो डिविडेंड यील्ड मेथड नहीं, आपको लग रहा है यहाँ डिविडेंड वगैरह की कुछ बात आ रही है? नो। डिविडेंड प्लस ग्रोथ ये तो बिल्कुल नहीं लगेगा, ना डिविडेंड है ना ग्रोथ है, कुछ भी नहीं है। अर्निंग यील्ड मेथड हाँ ये लग सकता है। क्यों, कैसे पता चला? क्योंकि मैम यहाँ पे अर्निंग गिवन है और यहाँ भी अर्निंग के लिए गिवन है। और अर्निंग यील्ड मेथड का फॉर्मूला क्या होता था? ईपीएस अपॉन में पी नॉट इंटू में हंड्रेड। तो देखो पी मार्केट प्राइस हमें गिवन है, इंटू हंड्रेड हम लिख देंगे। और ईपीएस फॉर्मूला क्या था? फॉर्मूला था EPS upon P naught into में हंड्रेड। तो मैम पी नॉट तो हमें गिवन है, ठीक है, फोर्टी एट देखो मार्केट वैल्यू इंटू हंड्रेड आप लिख दोगे। ईपीएस अर्निंग पर शेयर हम कैलकुलेट कर सकते हैं। यस, अर्निंग पर शेयर हम इसे निकाल सकते हैं। कैसे निकाल सकते हैं अर्निंग पर शेयर? मैंने आपको बताया था अर्निंग पर शेयर निकालने के लिए हम छोटा सा फॉर्मूला होता है E A T divided by number of shares. हम ये वाला फॉर्मूला निकालकर अपना earning per share EPS calculate कर सकते हैं, ठीक है। ये फॉर्मूला होता है ईपीएस निकालने के लिए। ये यहाँ पे फ्लैश आ रहा है, मैं एक काम करती हूँ ऐसे, ठीक है, ऐसे कर देती हूँ, इससे फ्लैश की प्रॉब्लम आपको नहीं रहेगी। तो ये फॉर्मूला होता है हमारा ईपीएस निकालने का। तो क्या हम ईपीएस निकाल सकते हैं इस क्वेश्चन में? आइए देखते हैं। देखो आप निकाल सकते हो क्या ईपीएस? गिवन है आपको अर्निंग, हाँ ईएटी यस थ्री लाख हो जाएगा, number of shares yes fifty thousand. तो हम ईपीएस निकाल सकते हैं। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, ईपीएस कैलकुलेट करेंगे, देन इसको फॉर्मूला लगा के अर्निंग यील्ड मेथड का सॉल्व कर देंगे। ये फॉर्मूला होगा ईपीएस अपॉन पी नॉट इंटू में हंड्रेड। तो पहले ईपीएस की कैलकुलेशन करनी है, ओके। तो आइए करते हैं। सबसे पहले हम फॉर्मूला लिखेंगे कॉस्ट ऑफ इक्विटी कैपिटल निकालने के लिए जो फॉर्मूला होता है वो होता है हमारे पास पे cost of equity capital. Cost को कैसे डिनोट करते हैं? ई इसलिए लिखा हुआ है क्योंकि इक्विटी का कॉस्ट है इसलिए। कॉस्ट ऑफ इक्विटी कितना होगा? अब हम यहाँ पे ईपीएस वाला निकाल रहे हैं, मतलब अर्निंग यील्ड मेथड यूज कर रहे हैं। तो अर्निंग यील्ड मेथड वाला फॉर्मूला लिखना है आपको। वो क्या होता है? EPS divided by P naught. P naught हमेशा हमारा मार्केट प्राइस होता है इंटू में हंड्रेड। ये हमारा मेथड है अर्निंग यील्ड मेथड। उसमें फॉर्मूला होता है ईपीएस अपॉन में पी नॉट इंटू में हंड्रेड। तो ईपीएस, अब ईपीएस को कैलकुलेट करेंगे तो ईपीएस कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं? यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, यहाँ हम लिखेंगे ई ए टी नेट अर्निंग जो हमें बुक में गिवन है divided by number of shares जो भी शेयर्स है, हम उससे इसे डिवाइड कर देंगे तो हमें यहाँ पे हमारा ईपीएस मिल जाएगा। तो ई ए टी अर्निंग कितनी है यहाँ पे? अगर हम देखें तो हमारी अर्निंग हो जाएगी, बुक में जो गिवन थी अर्निंग वो थी थ्री लाख तो हम यहाँ लिखेंगे three lakh divided by number of shares कितना था? फिफ्टी थाउज़ेंड अब आप इसको इससे डिवाइड कर दोगे, ये कैंसिल ये इससे कैंसिल फाइव सिक्स थर्टी तो आपको ईपीएस कितना मिल गया? ईपीएस मीन्स होता है अर्निंग पर शेयर एक शेयर पे आप कितना पैसा अर्न कर रहे हो? तो सिक्स रुपीज़ आ गया तो ईपीएस कितना आ गया हमारे पास में? सिक्स रुपीज़ ठीक है? ये हो गया ईपीएस अब यहाँ पे ईपीएस की जगह हम यहाँ इस फॉर्मूले में क्या लिखेंगे? सिक्स लिखेंगे। ईपीएस हमें मिल गया है ना सिक्स रुपीज़ अभी हमने कैलकुलेट करा तो मैं इसे इरेज कर देती हूँ। यहाँ पे मैं लिखूँगी ईपीएस की जगह cost of equity is equal to EPS कितना आया? सिक्स पी नॉट कितना है हमारे पास में? फोर्टी एट बुक में गिवन है इंटू में हंड्रेड अब बस कुछ नहीं है, अब आप इसे सॉल्व कर दो, आपको मिल जाएगा आपका आंसर। ये आएगा, अगर आप इसको सॉल्व करते हो सिक्स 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 एट ज़ा फोर्टी एट इसको सॉल्व कर दो ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट ठीक है? तो कितना आएगा? ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री तो इस क्वेश्चन में बस इतना ही था, हो गया है सॉल्व। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर और स्टे कनेक्टेड।